वाराणसी जनपद में 24 जनवरी 2021 में हुई निष्ठा परीक्षा के बाद दिनांक 27 जनवरी 2021 को आधारशिला मॉड्यूल और आधारशिला क्रियान्वयन संदर्शिका पर क्विज प्रतियोगिता हुई, जिसमें कुल 15 प्रश्न पूछे गए। प्रत्येक प्रश्न के लिए दो अंक निर्धारित किए गए थे। परीक्षा का कुल समय 30 मिनट का था। परीक्षा वाराणसी के डायट प्राचार्य श्री उमेश कुमार शुक्ल और जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी डॉक्टर राकेश सिंह जी के मार्गदर्शन व निर्देशन में संपन्न हुई। इस परीक्षा के निर्माण में सभी ब्लॉकों के खंड शिक्षा अधिकारी, सभी जिला समन्वयक गण और सदस्य राज्य संदर्भ समूह का भी विशेष योगदान रहा। आइए अब इस परीक्षा के सभी प्रश्नों पर चर्चा की जाए। देखिए, इस गूगल फॉर्म में जो प्रश्न संकलित किए गए हैं उसमें अधिकतर प्रश्न कथनात्मक प्रश्न है, यानी कि इसमें कथन दिया होगा और कथनों के आधार पर आपको विकल्प चुनने होंगे। जैसे इसमें पहला प्रश्न है कि संख्या पूर्व अवधारणा में शामिल है। इसमें पहला स्टेटमेंट है समूहीकरण व वर्गीकरण और दूसरा है पैटर्न बनाने संबंधी कार्य। तो देखिए, संख्या पूर्व अवधारणा में ये दोनों ही सम्मिलित हैं, इसलिए इसका जो तीसरा विकल्प होगा क और ख दोनों ये सही होगा। इसमें दूसरा प्रश्न है कि मानवीय मूल्य है, इसमें क है संवेदनशीलता और ख है एक दूसरे का सहयोग। तो यहाँ पर भी ये दोनों ही मानवीय मूल्य हैं, इसलिए जो तीसरा विकल्प होगा वो सही होगा। इसमें तीसरा प्रश्न है कि नेस्टेड लर्निंग आउटकम सीधे तौर पर क शिक्षण प्रक्रिया को दिशा देने और ख इसमें है कि शिक्षण में सुधार की दृष्टि से विकसित किए गए हैं। तो जो नेस्टेड लर्निंग आउटकम है वो जो दोनों स्टेटमेंट्स दिए हैं दोनों के आधार पर इसका निर्माण किया गया है, इसलिए जो तीसरा विकल्प होगा क और ख दोनों ये सही होगा। इसमें चौथा प्रश्न है कि बच्चे अपने परिवेश को मात्रात्मक रूप में देखने व समझने के लिए संख्याओं का प्रयोग करते हैं, यह है ये कैसा लर्निंग आउटकम है? तो देखिए एक केंद्रित लर्निंग आउटकम है। इसमें पांचवा प्रश्न है कि बच्चे वर्ण व मात्राओं को शब्द के प्रारंभ में, मध्य में व अंत में पहचान लेते हैं, यह है तो इस प्रोसेस को कहते हैं डिकोडिंग प्रक्रिया, इसलिए जो अंतिम विकल्प होगा वो सही होगा। इसमें छठवां प्रश्न है कि रचनात्मक क्रियाकलापों को करने के साथ साथ प्रस्तुतिकरण के अवसर मिलने चाहिए। तो देखिए इसके मौके प्रारंभिक कक्षाओं में मिलने चाहिए, इसलिए यहाँ पर जो अप्रोप्रिएट ऑप्शन होगा वो अंतिम वाला होगा। इसमें सातवां प्रश्न है, भाषा विकास के चार बुनियादी पहलुओं में शामिल है। तो इसमें पहला है भाषा संरचना और व्याकरण, और इसमें जो ख वाला है कल्पना और सृजनशीलता, तो ये दोनों ही सम्मिलित हैं, इसलिए जो तीसरा ऑप्शन होगा क और ख दोनों ये सही होगा। इसमें आठवां प्रश्न कि गणित विषय के पाँच प्रमुख केंद्रित लर्निंग आउटकम में शामिल है। इसमें क है समय, मुद्रा और आंकड़ों का महत्व समझना, और ख है किसी संख्या या संख्या पूर्व को उसके हिस्सों के रूप में देखना। तो देखिए ये पाँचों केंद्रित लर्निंग आउटकम गणित विषय में ये दोनों ही सम्मिलित हैं, इसलिए जो तीसरा ऑप्शन होगा क और ख दोनों ये सही होगा। इसमें नवा प्रश्न है कि बच्चों के खेलों में गलतियों का कोई डर नहीं होता, ये क स्टेटमेंट है, और ख है बच्चे अपने खेलों में चुनौतियों का स्तर स्वयं ही बढ़ाते रहते हैं। तो ये दोनों ही स्टेटमेंट सही है, इसलिए अंतिम विकल्प सही होगा।
इसमें दसवां प्रश्न है, इसमें क स्टेटमेंट है छोटी छोटी रोचक क्रियाओं की एक श्रृंखला जो चिंतन को किसी एक विशेष दिशा में ले जाए गतिविधि कहलाती है। और इसमें जो ख स्टेटमेंट है वो है किसी भी गतिविधि में रोचकता और चुनौती दोनों महत्वपूर्ण पहलू हैं। तो ये दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं, इसलिए जो तीसरा विकल्प होगा क और ख दोनों सत्य हैं, सही होगा। इसमें ग्यारहवां प्रश्न है, सीखने की प्रक्रियाओं को सकारात्मक समर्थन देने में इन पहलुओं पर कार्य करना होगा। तो किन किन पहलुओं पर कार्य करना होगा? इसमें पहला है कक्षा प्रबंधन, दूसरा ख वाला है शिक्षण योजना और ग है पाठ्यक्रम का चयन। तो इसमें देखिए जो ग वाला है वो सही नहीं है, पाठ्यक्रम का चयन जरूरी नहीं है। इसमें कक्षा प्रबंधन और शिक्षण योजना ये दोनों इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट हैं, इसलिए जो पहला विकल्प होगा वो सही होगा। इसमें बारहवां प्रश्न है कि शिक्षण योजना बनाते हुए इन बातों पर विशेष ध्यान रखना चाहिए। किन किन बातों पर ध्यान रखना चाहिए? इसमें पहला है क, लिखित और मौखिक गतिविधि में आपसी सामंजस्य हो। इसमें ख है भोजनावकाश के पहले तथा बाद में एक रोचक गतिविधि हो। तो इसमें ये दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं, इसलिए तीसरा विकल्प सही होगा। इसमें तेरहवां प्रश्न है कि भाषा शिक्षण के लिए जब भी योजना के बारे में सोचें उसमें शामिल करें। इसमें क है सुनना, ख है बोलना, ग है पढ़ना और घ है लिखना। यानी कि भाषा सीखने का जो क्रम है वो चारों ही क्रम सम्मिलित होने चाहिए। तो ये चारों मतलब जो स्टेटमेंट है इस क्वेश्चन के वो सही होंगे, इसलिए अंतिम विकल्प क, ख, ग तथा घ ये आपका सही विकल्प होगा। इसमें चौदहवां प्रश्न है, इसमें क स्टेटमेंट है शब्द विभिन्न ध्वनियों और वर्णों को जोड़कर बनते हैं। ठीक है, इसमें जो ख स्टेटमेंट है कि ध्वनियों को पहचानना और वर्णों से जोड़ते हुए शब्द के रूप में बोल पाना ध्वनि जागरूकता है। तो यहाँ ये दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं, इसलिए जो तीसरा विकल्प होगा क और ख दोनों सत्य हैं, ये सही होगा। इसमें पंद्रहवां और अंतिम प्रश्न है, इसमें क स्टेटमेंट है गणित मूर्त और अमूर्त से जुड़ने और जूझने का प्रयास है, तो ये भी सही है। और इसमें ख है कि शुरुआती दिनों में गणित सीखने में ठोस वस्तुओं की भूमिका अहम होती है। तो देखिए ये बिल्कुल सही है, क्योंकि गणित का जो गतिविधि आधारित शिक्षण सिद्धांत होता है उसमें उसका जो क्रम है वो है ई एल पी एस, तो, तो वहाँ पर भी experience with solid and concrete elements होता है। तो इस अनुसार आपके ये जो दोनों ही स्टेटमेंट है वो सही है, इसलिए जो अंतिम विकल्प होगा क और ख दोनों सत्य है, ये सही होगा। तो मैं आशा करता हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से जो परीक्षा में सम्मिलित प्रश्न थे जो आपके साथ में साझा किए गए वो आपको अच्छे लगे होंगे। आप भी प्रिपरेशन कर सकते हैं इन क्वेश्चनों के आधार पर अपनी आगामी परीक्षा के लिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आपसे निवेदन है कि इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगामी दिनों में जो और परीक्षाएं होंगी उससे संबंधित वीडियो आपको समय से मिलते रहें। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद।